युगो युगो से चल रहा है में, ग्रहे नक्षत्रों का सम है खेव, म्रहमाण में ग्रहे रोज बदलते हैं अपनी चाल, आए जाते हैं आज कौन सी राशी होगी माला माल जै शनी देर, प्रिय भखकणू, मैं स्वामी राजशी, शनी पीठ मंदिर इस्ट पटेन लगर, नई दिल्ली से, आज आपके समक्ष, आज का राशी कल बताने के लिए उपस्तित हुआ हूँ आपको जानकर हार्दिक प्रसंता होगी कि मैं दस वर्ष की आयू से ही अपने पोजने प्रिताश्री, गुरू रजी शिशी जी के निर्देशन में आस्टोलोजी, नियूमरोलोजी और धर्म घंतों का अध्यान कर रहा हूँ तो कैसे रहेंगे आज आपके सितारे, कैसा रहेगा आज आपका दिन, क्या करें, क्या ना करें, किन चीजों से आज आपको साफ्राम रेना है, जानने के लिए आखिर तक देखते रहे हैं, आज का राशी फ़ल। आज 22 सेबरी 2020 बिन शनिवार, फागुन मास का क्रिशनबक्ष चल रहा है, और आज चतोर दशी ती शाम 7 बच के 2 मिनट तक रहेगी, और उसके पश्चात अमावस्यतिती लग जाईए। आज अभी जीत मौनत, जो कि किसी भी कारे को करने का एक शुब मौनत होता है, वो दुपेर 12 बच के 17 मिनट से लेकर, दुपेर 1 बच कर 3 मिनट तक रहेगा, इस दौरान किसी भी शुब कारे की शुबात करने से, आपको उसमें सफलता प्राप्त होता है। आज राहुकाल सुबह 9 बच के 47 मिनट से लेकर, 11 बच के 14 मिनट तक रहेगा, इस दौरान किसी भी शुब कारे को करने से, आप सभी लोग परहिस करें। आपको लाइक करें और अपने परिवार के सदस्यों के साथ और अपने दोस्तों के साथ इन वीडियो को शेयर करें। अपना योगतान दे। इससे आपको भी मानसिक शान्ती का अनुभव होगा और रोज एक ही कारण है, डिपीटिटली करने के कारण, जो आप मानसिक ठकायां महसूस कर ले थे, वो कुछ डिफरेंट करने की वज़़ा से कम होगी। प्रिये भख्यणों, यदि आप अपने जीवन में किसी भी समस्या का सामना कर रहे हैं, तो आप तुरंत ही स्क्रीन पर दियोए नमबरों पर हमें संपर्थ करके, गुरू रजुश शीजी से, या गुरुमा रुक्मनी से, या मुझ से, वीडियो कंसल्टेशन या फोन कॉ कंसल्टेशन के माध्यम से, अपनी समस्या के लिए उपायों को प्राप्त कर सकते हैं, निश्चित तोर पर हमसे कंसल्ट करने के लिए आपको एक छूटी सी फीस देनी होगी, जिसका उपियो हमारे द्वारा समय समय पर यग्यों, महायग्यों के आयोजन करने में, हर मंगल और हर सनीवार को प्रसाज वितरन करने में, और लड़कियों को फ्री कंप्यूटर एजुकेशन प्रदान करने में उपयोग में आती हैं, आज आप सात्विक भूजन प्रहेंड करें और अपने हाईजीन पर विशेज ध्यान दें, अनिता आप बिमार पढ़ सकते हों, आज आपका दिन ठीक ठाक रहेगा और आपके ग्रियस्ती में शांती का महल बना रहेगा, आज प्रातरकाल उटकर पवितर होकर सूर्य देवता को मीठा अर्ध प्रदान करने से आपको शुफल प्राप्त होंगे, आज काले कुत्ते को भोजन करवाना भी आपके अलाराशी वालों, अगर आपका अपना मकान नहीं है और आप अपना सपनों का मकान जल से जल खईदना चाते हैं, तो आपको अपने हाथ में एक मंत्र से प्रांट प्रतिष्टिक नीलम की अंगूटी जल से जल धारण अवश्चे करनी चाहिए, यदि आप स्वयम की अंगूठी को खरीदने से पूर्व, आपको अपनी कुंडली का अध्यर किसी योग के ऐस्टोलॉजर द्वारा अवश्चे ही करवा लेना चाहिए, और यदि आप हमसे जोतिश परामर्श लेना चाहते हैं, तो आप हमें संपर कर सकते हैं। आप प्रातरकाल उठकर पहले तो सूर्य देवता को अर्द प्रदान करें। उसके पश्चाथ आप एक धागे का सूत लें, उसमें साथ गाठें लगाएं, और गाठें लगाते वक्त इस मंत्र का प्रयोग करें। अपनी जेब में रख लें और उसके बाद अपने कारे के लिए प्रस्थान करें। यदि आज आप इस उपाए को शद्धा पूर्वक करते हैं, तो निश्चित तौर पर आपको अपने कारे में सफलता प्रात्त होई। मैं आपको तीन स्टार देता हूँ। आपको गुरुजी के पास आए, गुरु रजनी शिशी जी के पास आपको कैसा लगा। मैं कभी अच्छा लगा और मैं क्या पाई मिने से उड़ाँ। तो बड़ा अच्छा भी लगा, मेरे सारे काम बन रही। और मैं सच्छी बड़ी बाद हा कि मैं कभी मेरे नहीं जुँ था, अब अपको अपको गुरुजी ने किती रिंस करनाई है, रिंस दिखाऊ। जब शार हां। चार भी मेरे सार अट स्टोंड यह एक गले का भी है और चारा मुठी है। इसको पहन के क्या प्रभाव हो। अच्छा की नहीं हो जा है, और अब हुद्ध के लिए लगा है। और देख के अट परशेंट रहें। पंचिय भू है। और लोगों को कोई मैसिज देना चाहेंगे गुरुजी गुरुवा के बारे में जो में कोई परिशान है अपनी समस्य से तो एक बार गुरुजी से जरूर मिले और आसा करता हूं तो उनका समधान जरूर होगा हमारे वेतों, पुरानों, धर्म ग्रन्थों और योधिय शास्त्रों पर आधारित उपायों को और अधिक जान्वे के लिए हमारे द्वारा बनाई गही और वीडियोस को यहाँ पर क्लिक करके आप देख दिरें अधिक जाओए जाए वे तो उनका समधान जरूर होगाँ पर क्लिक को यहाँ पर आप दो बहुत को बहुता हुता है हमारे गहाँ पर आप को यहाँ झाला है